मुकुन पॉसे रुपेस 50 जादा है जितने सागर के पास है तो सागर के पास जितने भी है उससे 50 रुपेस जादा किसके मुकुन के सागर के पास कितने है ऑदों को मुकुन करकर प्रोडक्ट दोनों को मुकुन करके पास कितने परस हम लोगों को क्लेट, amount with sagar भी रूपीज एक्स and amount with mokun भी रूपीज एक्स प्लस 50. According to given condition, x, x plus 50 is equal to 15,000. Okay, now x x square plus 50 x is equal to 15,000. 15,000 यहाँ पर क्या हो जाएंगे? Minus. So x square plus 50 x minus 15,000 is equal to 0. So x को अभी देखो 50 को ऐसे divide करना है कि जो multiple करने पर क्याने चाहिए 15,000. Okay, और add करने पर क्याने चाहिए 50. Add और subtract. दोनों में से कुछ भी करता है, तो answer कहने चाहिए 50. So 150 minus 100, 50. 150 into 100, 15,000. Simple. 150 and 100. समझ मैं? So x, x plus 150 minus 100. x plus 150 is equal to 0. x plus 150, x minus 100 is equal to 0. And therefore x plus 150 is equal to 0. और x minus 100 is equal to 0. So x is equal to minus 150 और x is equal to 100. Money never be negative. कभी minus में पगार मिल दिये क्या? नई. Money never be negative. So x is equal to 100. तो amount with सागर 100. सागर के पास कितने रुपे है? 100 रुपेज है. Amount with मुकून रुपेज x plus 50. That is 100 plus 50. It is 150. मतलब सागर के पास कितने रुपे है? 100 रुपेज. और मुकून के पास कितने है? 150 रुपेज. Okay? Right. Okay.